दोस्तों, ऐसे काफ़ी लोगों ने मेरे साथ बात की है जिनके पार्टनर उनके Relationship के स्टार्टिंग में उनको बहुत ज़्यादा प्यार करते होते हैं, लेकिन जैसे जैसे रिलेशन आगे बढ़ता है, कुछ टाइम के बाद, एक साल, दो साल, छः महीने, पाँच साल, उसके बाद वो इंसान खुद अपने पार्टनर को छोड़ के चला जाता है। पर क्यों? लोगों को ये चीज़ समझ में नहीं आती। जब मैंने ऐसे लोगों के Relationship को काफ़ी गहराई से ऑब्जर्व किया तो मुझे कुछ चीज़ें कॉमन, हर Relationship में कॉमन चीज़ें देखने को मिलती है कि कैसे वो रिलेशन ख़राब होना, बिगड़ना स्टार्ट होता है और स्टेप बाय स्टेप कहाँ कहाँ से वो रिलेशन बहुत ज़्यादा बिगड़ने लगता है और एंड में आकर वो रिलेशन ख़त्म हो जाता है। ताकि आप इन चीज़ों को समझ सको कि कैसे बहुत ज़्यादा प्यार करने वाला इंसान भी आपको छोड़ के जा सकता है, कहाँ से गलती की शुरुआत होती और कहाँ पर ये रिलेशन एंड होता है। सबसे पहली चीज़ जो हम गलत करना स्टार्ट करते हैं वो होते ओवर केयर। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा डेंजर होती। मैं हमेशा कहता हूँ कि ये चीज़ें आपको मीडियम में यानी कि बैलेंस में करनी चाहिए। अब ओवर केयर क्या होती है? आप हद से ज़्यादा उनके बारे में सोचते हो, हद से ज़्यादा केयर, हद से ज़्यादा प्यार, मतलब उनकी हर डिमांड को पूरी करना आपकी लाइफ में बस वही वो, ठीक है। ऐसे क्या होता है कि आपकी लाइफ में ना हर विचार उनके रिलेटेड है और सारी दुनिया आपने ब्लर कर रखी है, उनको ही फोकस कर लिया है। इससे क्या परेशानी होती है आपको समझ में नहीं आएगा अभी। जब आप ये गलती कर रहे होते हो तो बिल्कुल भी आपको अंदाज़ा नहीं होता कि ये कितना डेंजर होता है। दोस्तों, इससे ना दूसरी चीज़ क्रिएट होती है जिसे कहते हैं हम कि खोने का डर। अब आप दिन रात जिसके बारे में सोचोगे, जिनको इतना प्यार करोगे, जिनके लिए इतनी सारी चीज़ें आपने की है जो आपने कभी किसी के लिए नहीं की है, तो जाहिर सी बात है कि उनके बारे में इतना सोचते हो, उतना करते हो, तो आपके मन में कहीं ना कहीं धीरे धीरे उनको खोने का डर आ ही जाएगा। ठीक है, बेमतलब का आपके अंदर उनको खोने का डर आने ही वाला है। जब आप ओवर केयर करते, मतलब उन्हें अपनी दुनिया मान लेते हो, तो आपके अंदर उनको खोने का डर आने ही वाला है। और जैसे ही वो डर आएगा, ठीक है, आपकी चीज़ें बदलेगी। ऐसा नहीं है कि आपके अंदर डर है लेकिन आप रिएक्ट नहीं करोगे, कंट्रोल नहीं कर पाओगे, उनके रिएक्शन बड़े ही खतरनाक आएंगे। अब होता क्या है, तीसरे स्टेप के बारे में बात करें कि यहाँ पर अब आप धीरे धीरे उनको खोने से डर रहे हो, ठीक है, तो आपके बिहेवियर में, आपकी हरकतों में ना कुछ बदलाव आने लगते हैं। और आपके पार्टनर की तरफ से क्या होता है, आपकी इतनी केयर देखकर और आप में खोने का डर भी देख रहा है, तो वो इमोशनली सेटिस्फाइड होंगे और वो थोड़े थोड़े ना आपसे दूर रहेंगे, इतने नहीं पर थोड़े थोड़े, क्योंकि वो सेटिस्फाइड हो रहे हैं और इसके कारण थोड़ा उनका दूर जाना सही है। अब आपके मन में शक बढ़ेगा, आपके मन में डाउट बढ़ेगा और आपकी एफर्ट ना बहुत उनके लिए अलग कुछ हो जाएगी, कुछ विचित्र हो जाएगी जो आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा चुभने वाली है। अब किसी ना किसी तरह से ना आप कुछ ज़्यादा इंटरफेयर करोगे कि उनको कैसे रहना है, कैसे नहीं रहना है, किनसे मिलना है। ये मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। हो सकता है कि कुछ आप अलग कर रहे हो, कुछ चीज़ें डिफरेंट हो, लेकिन आप ना कहीं पर उनको वॉच रखते हो, कुछ ऑनलाइन देखते हो, उनका फ़ोन थोड़ा सा भी बिजी आया तो आपके मन में डाउट होंगे। तो इसके बाद ना आपका बिहेवियर अपने पार्टनर को लेकर ऐसा बन जाएगा कि आपके जो सवाल होंगे अब आपके पार्टनर को इरिटेट करेंगे।
एक तो आपका पार्टनर इमोशनल सेटिस्फाइड हो गई, थोड़ा सा तो अलग गया था, थोड़ी सी उसको स्पेस चाहिए थी, ऊपर से आपके सवाल, आपके क्वेश्चन, कुछ ऐसी चीज़ें होगी जो आपको बुरी लग रही होगी और आप अपने पार्टनर से वो कहने लगोगे, और यहाँ पर होता है बहुत ही बड़ा बदलाव आपके रिलेशन में। ये एक ऐसी लाइन है जहाँ पर रिलेशन एकदम उलट जाता है। अब चौथा स्टेप होता है जहाँ से चीज़ें क्या होती कि आपका पार्टनर बहुत इरिटेट हो रहा है। जो आपके पार्टनर को आपका प्यार अब तक बहुत अच्छा लग रहा था ना, बहुत उनको लगता है कि वो लकी था, अब उस पर्सन को ना आप बहुत बुरे लगने लगोगे, क्योंकि आप कुछ बुरी बुरी बात कर रहे हो उनको, समझ रहे हो कि आप ऐसे कह रहे होगे कि यार तुम ऐसे कर रहे हो, तुम वैसे कर रहे हो, तुम ये सही नहीं कर रहे हो। उनको लगता है कि आप उनकी लाइफ को कंट्रोल कर रहे हो यार, आप फालतू में उनके ऊपर डाउट करो, उनको लगता है कि यार ये मेरे पे डाउट कर रहा है। तो यहाँ पर ज़बरदस्त आप दोनों के बीच में झगड़ा हो सकता है, आप दोनों के बीच में बहुत ही बुरी फाइट भी हो सकती है। अब जो नेक्स्ट पांचवा स्टेप है, यहाँ पर ना चीज़ें और ज़्यादा गड़बड़ हो जाती है। या तो आपका पार्टनर आपको इग्नोर करने लगेगा बहुत ही ज़्यादा बुरा वाला, या आपका पार्टनर ऐसे टाइम पे किसी और से बात भी कर सकता है। अब क्या है दोस्तों कि देखो दोनों ही हर्ट है, ऐसा नहीं है कि आपको ही हर्ट हो रहा है, उनको भी हो रहा होगा। उनको ऐसा लग रहा है कि यार जो बहुत प्यार करता था आज मेरे साथ ऐसे बिहेव कर रहा है। आपको लगता है कि यार इसके लिए मैंने सब कुछ किया, अब ये इंसान मुझको इग्नोर कर रहा है। तो आपका पार्टनर क्यों बात करेगा, क्योंकि वो इमोशनली हर्ट है। तो ऐसे टाइम पे ना इंसान को कोई मतलब ट्राई कर रहा होता है, चांस मार रहा होता है, तो ऐसे लोगों से बात करते हैं क्योंकि उनको थोड़ा सा ना इमोशनली सपोर्ट चाहिए होता है। वो अपने आप को संभाल नहीं पाते। अगर बहुत मतलब वीक पर्सन है इमोशनली, तो वो ट्राई करेगा कि किसी के साथ अपना दुख दर्द थोड़ा सा शेयर करे। अब छठा जो स्टेप है ना, ये बहुत ज़्यादा भयंकर है, क्योंकि अब चीज़ें क्या होगी कि जैसे भी आपको पता चलता है कि आपका पार्टनर किसी और से बात कर रहा है, समझ लो, तो आप इस चीज़ को कितनी गलत समझोगे, बहुत ही ज़्यादा गलत समझोगे। आपको लगता था कि यार अब तक मैं इसको बहुत ज़्यादा प्यार करता था, लेकिन पता नहीं इस इंसान ने कब से मुझे अंधेरे में रखा और अब तक वो इंसान मुझे धोखा दे रहा था। तो आप ना इन सारी चीज़ों को इतनी गलत मानोगे कि आपका जो पार्टनर है बुरी तरह से आपको धोखा दे रहा था, बुरी तरह से अंधेरे में रह रहा था, आपको चीट कर रहा था। पर रियल में ये रिलेशन स्टेप बाय स्टेप आपकी ओवर केयरिंग के कारण, बहुत ज़्यादा प्यार करने के कारण धीरे धीरे step by step by step by इतना ख़राब हो जाता है। एंड लास्ट में दोनों ही एक दूसरे की नज़र में बहुत ज़्यादा बुरे बन जाते हैं। जो स्टार्टिंग में एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, Relationship के इस एंड में वो एक दूसरे को नफरत करने लगते हैं, एक दूसरे के लिए बुरा भला बोलते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया कि जो इंसान आपको बहुत ज़्यादा प्यार करता था, स्टेप बाय स्टेप कैसे रिलेशन ख़राब होता है और एक टाइम पे वही इंसान आपसे नफरत करने लगता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें। ऐसा वीडियो और देखना चाहते हो तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें। Thank you so much.